Hello everyone, welcome to my YouTube channel Bright Future English Classes. और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे th class की सप्लीमेंट्री की बुक एन एलियन हैंड का सेकंड चैप्टर ब्रिंगिंग अप कारी का पार्ट टू। इस चैप्टर का कुछ पार्ट हमने फर्स्ट वीडियो में कंप्लीट किया था और जो बाकी का पार्ट बचा हुआ है वो हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Seeing us drift by in the current, Kari, who was usually slow and ponderous, suddenly darted down like a hawk and came halfway into the water. जब कारी ने देखा कि हम धारा के साथ बह रहे हैं, वैसे तो वो यूजुअली स्लो होता था, पॉन्ड्रस होता है नीरस, नीरस होता था, लेकिन अचानक से वो नीचे आया लाइक अ हॉक, एक बाज पक्षी की तरह, and came half way into the water, और पानी में कुछ दूरी तक वो आया। Where I saw him stretch out his trunk again, जहाँ पर मैंने उसे दोबारा से अपनी सूंड को फैलाते हुए देखा। I raised up my hand to catch it and it slipped. मैंने अपने हाथों को उठाया उसकी सूंड को पकड़ने के लिए, बट उसकी सूंड जो है वो मेरे हाथों से स्लिप हो गई। I found myself going under the water again. मैंने दोबारा से देखा कि मैं पानी के अंदर जा रहा हूँ, बट दिस टाइम, लेकिन इस बार I found that the water was not very deep. मैंने ये भी पाया कि पानी इतना गहरा नहीं है जितना कि मैं सोच रहा था। So I sank to the bottom of the river, और मैं पानी के नीचे तक चला गया। And doubled my feet under me, और अपने पैरों को अपने नीचे जोर के साथ मैंने दबाया। And then suddenly kicked the river bed, और फिर नीचे से ही पानी में मैंने किक की। And so shot upwards like an arrow, और जैसे कि एक तीर बड़ी तेज़ी के साथ आगे जाता है, मैं इसी तरीके से पानी के अंदर से बाहर आया। In spite of the fact that I was holding the drowning boy with my hand, और इसके बावजूद भी मैंने ऐसा किया जबकि जो वो लड़का जो डूब रहा था उसकी बॉडी भी मेरे ही हाथों में थी। As my body rose above the water, और जैसे ही मेरी बॉडी पानी के बाहर आई, I felt a lasso. Lasso होता है एक फंदा।
Around my neck. मैंने अनुभव किया, फील किया कि जैसे मेरी गर्दन पर कोई फंदा लगा हुआ है। This frightened मी, इस बात ने मुझे डरा दिया। I thought some water animal was going to swallow me. Swallow होता है निगलना। मुझे ऐसा लगा जैसे कि कोई वाटर एनिमल, पानी में रहने वाला जानवर, मुझे निगलने का प्रयास कर रहा है। I heard Kari squealing and I knew it was his trunk. फिर मैंने कारी को चीखते हुए सुना एंड I knew, और मैं जान गया था, it was his trunk about my neck, कि जो म-, मेरे गले के चारों ओर है वो कोई फंदा नहीं है बल्कि कारी की ट्रंक है, सूंड है। He pulled us both ashore. फिर कारी ने हम दोनों को, मुझे भी और जिस बच्चे को मैं पानी से निकाल के आया था उसको भी, दोनों को अशोर कहते हैं किनारा, किनारे तक खींच लिया। Next, Kari becomes fond of ripe bananas. कानी ज-, अ, उसके बाद कारी जो है वो राइप बनानाज का बहुत बड़ा शौकीन हो गया था। He believes in self help much to the discomfort of his friend. और वो अब अपनी सहायता खुद करने में विश्वास करने लगा था, बल्कि उसने अपने दोस्त के साथ तो डिस्कम्फर्ट फील करना शुरू कर दिया था। With quiet dignity Kari accepts the chiding he knows he deserve. वैसे बड़ी डिग्निटी के साथ, बड़ी रेस्पेक्ट के साथ, डिग्निटी होता है इज्जत यानी कि रेस्पेक्ट। कारी एक्सेप्ट्स, कारी स्वीकार कर लेता था द चाइडिंग। चाइडिंग होता है किसी को डांट फटकारना। ही नोज ही डिजर्व, अगर वो कोई गलती करता था और उसको डांटा जाता था तो वो उसको स्वीकार कर लेता था, क्योंकि वो इस बात को मानता था कि वो इस चीज़ को डिज़र्व करता है, यानी कि वो इसके योग्य है। Kari was like a baby. कारी जो है एक बच्चे की तरह था। He had to be trained to be good, बल्कि उसको बच्चा होने के बावजूद अच्छी तरीके से ट्रेंड किया गया था। And if he did not tell him when he was naughty he was up to more mischief than ever. अगर उसे समय समय पर ना बताया जाए तो वो और ज़्यादा शैतान हो, होता चला जाता था।
फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, one day somebody gave him some bananas to eat. किसी ने उसको खाने के लिए कुछ बनानास दिए। Very soon he developed a great love for ripe bananas. और समय के साथ साथ बनाना के प्रति उसका प्रेम बढ़ता चला गया। We used to keep large plates of fruit on a table near a window in the dining room. वैसे हम क्या करते थे, अपने डाइनिंग रूम की विंडो के पास एक जो टेबल थी उस पर बहुत बड़ी प्लेट होती थी फ्रूट की, जहाँ पर फ्रूट्स रखे रहते थे। वन डे, एक दिन, all the bananas on that table disappeared. उस बनाना पर रखे सभी जो, उस टेबल पर रखे जो सभी बनानास थे वो डिसअपियर हो गए, यानी कि गायब हो गए। And my family blamed the servants for eating all the fruits in the house. और मेरी फैमिली ने इन सभी चीज़ों के लिए घर के नौकरों पर ब्लेम किया कि उन्होंने ही इन बनानाज को चुराया है। A few days later the fruit disappeared again. लेकिन कुछ ही दिनों बाद फ्रूट फिर से डिसअपियर्ड हो गए। This time the blame was put on me, और इस बार ये ब्लेम मेरे ऊपर लगाया गया। And I knew I had not done it, जबकि मैं तो जानता था कि मैंने ऐसा नहीं किया। It made me very angry with my parents. अब मुझे भी अपने पेरेंट्स पर गुस्सा आया, एंड द सर्वेंट्स, और सर्वेंट्स पर भी। For I was sure they had taken all the fruits. मुझे तो ये इस बात के लिए मैं श्योर था कि उन्होंने ही उन फ्रूट्स को लिया है। द नेक्स्ट टाइम, फिर अगली बार, द फ्रूट डिसअपियर्ड, फ्रूट्स फिर से डिसअपियर हो गए। I found a banana all smashed up in Kari's pavilion. फिर मैंने एक बनाना को पूरी पूर्ण रूप से स्मैश हुए कारी के पवेलियन में देखा। This surprise me very much. इस बात ने मुझे आश्चर्य में डाल दिया। For I had never seen fruit there, क्योंकि मैंने आज से पहले कभी भी वहाँ पर कोई फ्रूट नहीं देखा था। एज you know, जैसे कि आप भी जानते हो, he had always lived on twigs. वो तो हमेशा क्या खाता था? ट्विग्स, यानी कि जो टहनियाँ होती थी पेड़ की, उनसे ही वो अपना पेट भरता था। इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी का पार्ट हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video, thanks a lot.